Hello everyone, welcome back to your own channel wealth saga. 29th of July 2023 Nifty weekly view में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जिसमें कि निफ्टी 50, बैंक निफ्टी, गोल्ड के बारे में हम लोग जानकारी लेंगे ही लेंगे। साथ में उन तीन स्टॉक्स के बारे में भी बातचीत करेंगे जो कि अगले हफ्ते आपको एक बड़ा मूव दिखा सकते हैं। बट एज ऑलवेज मेरा डिस्क्लेमर है दोस्तों कि जो भी चीज़ मैं बता रहा हूँ ये मेरा पर्सनल व्यू है, आपका व्यू इससे डिफरेंट हो सकता है। You have all the right to keep a different view, so please do consult your financial advisor before investment. दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग गोल्ड के बारे में। गोल्ड के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर रखा है। दोस्तों आपके सामने साफ-साफ ई एम आर लेवल है, जब तक ये टूटेंगे नहीं गोल्ड में कोई खास गिरावट होगी नहीं। एम सी एक्स के टर्म्स पे बोलें तो ये जो लेवल है वो है 58,000 का लेवल और ये जो लेवल है वो है 59,000 का लेवल। जब तक 59,000 का लेवल ब्रीच नहीं करेंगे, सिंपल सी बात है, forty eight, fifty eight thousand level आएगा नहीं। और as you can see here, जैसे ही 59,000 के लेवल्स दिखाई पड़ते हैं एक फ्रेश बाइंग इमर्ज होकर के आती है। जैसे ही गोल्ड में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग होती है, as you can see here, एक फ्रेश, अ, बाइंग होकर के एक सपोर्ट, अ, मिलता है 59,000 के लेवल पर, एक फ्रेश बाइंग इमर्ज होकर आती है। तो दोस्तों जो लोग गोल्ड को नीचे के लेवल पे, पे बाय करना चाह रहे हैं, स्पेशली 50,000, 55,000, तो मेरे को लग नहीं रहा दोस्तों कि यहाँ पे कोई भी गिरावट की पॉसिबिलिटी है। ऑन the contrary अगर बात करें हम लोग निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी की, कई सारे ट्रेडर्स दोस्तों मैं सोशल मीडिया पे देखता हूँ, ट्विटर वगैरह पे ट्वीट्स की जुलाई का महीना ट्रेडिंग के लिए बहुत डिफिकल्ट था। दोस्तों जो भी महीना जिसमें कि रिजल्ट्स मैक्सिमम आएंगे उस महीने में आपको वॉलेटिलिटी तो दिखाई पड़ेगी ही पड़ेगी, और ये कोई नई चीज़ नहीं है। This is something which is, uh, which has always been there. अगर आप, uh, पहला महीना देखेंगे, फिर चाहे वो अप्रैल का महीना हो या फिर जुलाई का महीना हो या फिर आगे आप देखेंगे अक्टूबर का महीना हो, इन सभी महीने में मार्केट में आपको एक वॉयलेंट मूव दिखाई पड़ता है। Can you see it here? So ऐसे में दोस्तों आपको बहुत ही केयरफुली ट्रेड करना होता है, बहुत ही स्मार्टली प्ले करना होता है। और अगर आप स्मार्ट प्ले करेंगे तो आपके दोस्तों volatility is your friend. Please always understand volatility is going to favour you. और इनफैक्ट जितना ज़्यादा वॉलेटिलिटी होगी उतना ज़्यादा पैसा बना सकेंगे, फिर चाहे वो ऑप्शन राइटर हो या फिर आप ऑप्शन बायर। इस समय दोस्तों जब विक्स 10 के आसपास चल रहा है, विक्स जब 10 के आसपास चल रहा है, इसका मतलब क्या है कि आपको वॉलेटिलिटी मार्केट में ज़्यादा दिखाई ही नहीं पड़ रही है। तो ऐसे में दोस्तों मार्केट में, अ, you know, market इस समय, अ, इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी कॉन्ड्यूसिव हो गई है, इन्वेस्टमेंट के लिए बिल्कुल फिट हो गई, क्योंकि इस समय वॉलेटिलिटी कम है तो इन्वेस्टर्स काफ़ी ज़्यादा, अ, आपको, you know, काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट दिखाई पड़ेगा। क्योंकि इन्वेस्टमेंट का सिंपल सा रूल है कि जब विक्स 15 के नीचे हो तो फिर आपको मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, और जैसे ही 15 के ऊपर विक्स होता हुआ दिखाई पड़े वहां से आपको प्रॉफिट को बुक कर लेना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग ने लास्ट वीकली व्यू में क्या डिस्कस किया। तो लास्ट वीकली व्यू में दोस्तों this is this, uh, uh, this is the chart of this week. So last trading, uh, last weekly view में हम लोगों ने डिस्कस किया था दोस्तों, this market was somewhere close to here, this was the level जिस पे कि मार्केट ट्रेड कर रहा था। और हम लोगों ने डिस्कस किया था कि निफ्टी 50 में आपको वीकनेस दिखाई पड़ेगी और Nifty 50 can fall up to 19,500, 19,550 levels. याद है कि नहीं याद है उसको दोस्तों? इस बात को मैं पूरे हफ्ते रिट्रेड भी करता रहा था। ऑल्दो, निफ्टी फिफ्टी ने अपने twenty day exponential moving average जो कि nineteen thousand five hundred twenty thirty के आसपास थे, उसको टेस्ट नहीं किया। This was the level जो कि मैं चाह रहा था कि टेस्ट हो जाता और उसके बाद ये कहानी ख़त्म होती, लेकिन ये लेवल टेस्ट नहीं हुआ। लेकिन 19,550 के आसपास निफ्टी फिफ्टी ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ऑलरेडी ये लेवल टच कर दिया है। ऑल्दो मार्केट में ज़्यादा लास्ट वीक में ज़्यादा मूवमेंट नहीं था, मार्केट में ज़्यादा डायरेक्शनल मूवमेंट नहीं था, इसलिए जो लोग भी ऑप्शन राइटिंग करते हैं उनको काफ़ी बड़ा मुनाफा हुआ है लास्ट हफ्ते में। तो सो मार्केट में आपको सही समय पर सही चीज़, सही सही ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी के साथ ट्रेड करना होता है। तो इसके लिए, और वो कब कर सकते हैं आप, जब आपको वो चीज़ पता होगी, जब आपने वो चीज़ सीख रखी होगी। So if you want to learn, link is in description, सीख सकते हैं आप, सीख सकते हैं बहुत ही नॉमिनल फीस में, क्योंकि मार्केट की फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है। काफ़ी सारे लोग कहते हैं मार्केट में गलती करके सीखेंगे, लेकिन मार्केट में गलती करने की जो फीस है वो काफ़ी ज़्यादा है। फिलहाल बात करें निफ्टी फिफ्टी की, मोमेंटम पॉजिटिव है, मुझे कोई भी खास वीकनेस दिखाई नहीं पड़ रही है। लास्ट लास्ट वीक में भी मैंने बताया था नाइनटीन फाइव फिफ्टी जितनी जल्दी आ जाएगा उतनी जल्दी चार्ट स्ट्रांग हो जाएगा। ऑल दो नाइनटीन फाइव ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वही लेवल आता हुआ दिखाई पड़ा है, बट जहाँ तक मुझे लगता है मार्केट में आपको पॉजिटिव रहना चाहिए, अपबीट रहना चाहिए। मार्केट में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसकी वजह से आपको कोई निगेटिव फीलिंग है। रिजल्ट्स के बारे में बात करें, results in the last week have been if not better. अगर ऐसे नहीं है कि आउटस्टैंडिंग नंबर्स हैं, अगर ऐसे नहीं है तो ऐसे भी नहीं है कि बहुत ख़राब नंबर्स हैं। जनरली बैंक्स के बारे में बात करें, results have been better than expected. Stocks के बारे में बात करें, मिड कैप और स्मॉल कैप ने आउट परफॉर्म किया है। जो बड़े लार्ज कैप Stocks हैं, लार्ज कैप कंपनीज हैं, उनसे बेहतर ही रिजल्ट्स की उम्मीदें हैं। तो ओवरऑल ऐसा कोई भी कंपनी या स्टॉक नहीं था जिसने कि अंडर परफॉर्मेंस दिखाया हो, एस मतलब ग्रॉस अंडर परफॉर्मेंस दिखाया हो। I don't think so there was any company. फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग निफ्टी फिफ्टी के वीकली चार्ट की, तो 19,725 is an important and crucial level. तो जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों आपको नज़र रखनी चाहिए कोई भी बुलिश ट्रेड इनिशिएट करने से पहले 19,700 के ऊपर के लेवल के आने के बाद कोई फ्रेश ट्रेड इनिशिएट आपको करना चाहिए। मेरे हिसाब से आ, मार्केट में अगले वीक आपको थोड़ा सा कॉशन रखना है, क्योंकि अपना जो इंपॉर्टेंट लेवल है 19,500 जो 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो भी टेस्ट नहीं किया है। सो, कोई भी बुलिश मूव तभी लेना है जब 19,700 के लेवल्स आपको ब्रेक करते हुए दिखाई पड़े, और अगर वो ब्रेकआउट होता है तो फिर आपके लिए बीस हज़ार, बीस हज़ार, twenty thousand two hundred, twenty thousand five hundred तक के लेवल्स भी कोई बड़ी चीज़ मार्केट में नहीं है। So keep an eye on 19,700 level, thereafter you can initiate your bullish positions. वहीं पर दोस्तों निफ्टी बैंक के बारे में बात करूँ तो निफ्टी बैंक ने अपने 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का रिट्रेसमेंट कंप्लीट कर दिया। That's a very very positive news. और दोस्तों अगर आप देखें तो निफ्टी थोड़ा पूरा पुराना और पीछे का चार्ट देखते हैं तो निफ्टी बैंक जनरली अपने 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के सपोर्ट से बाउंस लेता है और वहीं से आपको एक अपसाइड दिखाई पड़ती है। सो ये जो रिट्रेसमेंट कंप्लीट हुआ एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। आ, बस कॉशन क्या रखना है, अपना जो स्टॉप लॉस रखना है वो रखना है 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का। अगर ये लेवल टूट टूट जाता है which happens to be somewhere close to 45 350, तो अगर ये लेवल ब्रीच कर जाता है तो फिर एक वीकनेस दिखाई पड़ेगी।
क्योंकि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी निफ्टी बैंक ने आ, अपने twenty day exponential moving average से एक बाउंस बैक लिया था। So you can initiate a fresh fresh position, fresh bullish positions with the stop loss of forty five thousand three hundred fifty. समझ में आ गया लॉजिक, समझ में आ गया क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्या रीज़न है और ऐसा क्यों करना है। और अगर आप चाहते हैं कि मुझे बिल्कुल क्लियर कट डायरेक्शन मिले, तो दोस्तों क्लियर कट डायरेक्शन के लिए तो फिर आपको तभी ट्रेड इनिशिएट करना है करना है जब आपको 46,000 के लेवल्स ब्रीच होते हुए दिखाई पड़े। 46,000 एक क्रूशियल लेवल है, क्योंकि last trading session last week में भी 46,000 और 46,200 आ, के जो लेवल्स थे उस पर बार बार निफ्टी बैंक आकर के रिट्रेसमेंट फेस कर रहा था। तो फिर अगर आप बिल्कुल क्लियर कट डायरेक्शन चाहते हैं कि जिस लेवल के ब्रेकआउट होने के बाद कोई भी रेजिस्टेंस ना हो, तो वो रेजिस्टेंस, वो जो लेवल है वो है ये, this is the level I am talking about. और ये लेवल कौन सा है? This level is nothing but forty six thousand two hundred levels. Can you see this? This is the level which is forty six thousand two hundred levels. तो ये लेवल अगर ब्रेकआउट करता है तो फिर तो उसके बाद सीधे सीधे आपको 48,000 के लेवल्स दिखाई पड़ेंगे, मतलब 1800 पॉइंट का मूव दिखाई पड़ेगा। तो समझ में आ गया बड़ा मूव कब दिखाई पड़ेगा, जब 46,200 के लेवल्स ब्रीच करेंगे। बाकी you know forty six thousand के ऊपर एक बुलिश पोजीशन इनिशिएट करना बनता है। रीज़न क्या है, समझ में आ गया दोस्तों। लास्ट वीक मेरा स्टैंस थोड़ा सा बीरिश था, इस वीक मेरा स्टैंस थोड़ा सा बुलिश है। समझ में आ गया क्यों है, उसका रीज़न मैंने आपको बता दिया। Stocks के बारे में बात करें, पहला स्टॉक जिस पे कि आपकी नज़रें होनी चाहिए, मैं फिर से रीट्रेट कर रहा हूँ, मुझे लगता है आपकी नज़रें होनी चाहिए, इसका मतलब ये नहीं कि आपकी नज़रें यहाँ पर हों, आप कहीं पर भी अपनी नज़रें रख सकते हैं। Consult your financial adviser. पहला स्टॉक है एच ई जी। दोस्तों ये स्टॉक इस समय ट्रेड कर रहा है 12 के पी के आसपास। ये एक कमोडिटी स्टॉक है, it's a clear cut graphite company जो कि कमोडिटी ड्रिवन है, इलेक्ट्रोड्स, ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड्स के कंपनी में काम करती है। इसके पास कैप्टिव एनर्जी भी है जिसके तहत कंपनी को पावर का ज़्यादा कोई दिक्कत है नहीं। एक बेहतरीन कंपनी, वेल मैनेज कंपनी, एक बेहतरीन कंपनी। अगर आप देखेंगे प्राइस अर्निंग रेशियो को तो अपने पीयर्स में सबसे सस्ते वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। दोस्तों अगर आपने मेरा Nifty Nifty weekly view study किया है तो जो भी स्टॉक्स मैं अपने लिए स्टडी करता हूँ नेक्स्ट वीक के लिए, उनमें हमेशा वैल्यूएशन को बहुत ध्यान देता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता हूँ कि वो स्टॉक महंगे नहीं होने चाहिए, स्टॉक ओवर वैल्यूड नहीं होने चाहिए। मेरी बात समझ में आ रही है? ओके, अगर आप देखें दोस्तों तो ये स्टॉक सिर्फ 12 के पी के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर बात करें रिटर्न रेशियोज़ की तो रिटर्न रेशियोज आर आउटस्टैंडिंग. कंपनी के ऊपर ज़्यादा डेट नहीं कि आप सोचें कि बहुत ज़्यादा कंपनी डेट के ऊपर है। प्रमोटर की होल्डिंग्स 55% के और कोई भी प्रमोटर होल्डिंग प्लेज नहीं है, ठीक है। तो फंडामेंटली कुछ ऐसा ग्रॉसली गलत नहीं है जिसको कि आपको लगे कि यार ये तो बर्बाद कंपनी है। Return on equity is close to 13%, return on capital employed is also 13%, which is okay, I will not say very bad, if not very good. दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो पिछले तकरीबन एक महीने से ये स्टॉक 1700 के लेवल्स को ब्रीच नहीं कर पा रहा है, जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। मेरे हिसाब से जब भी इस तरह से होता है तो ये स्टॉक मैं अपनी आंखों के सामने बिल्कुल सामने रख लेता हूँ, क्योंकि जैसे ही ये 1700 के लेवल ब्रेकआउट करेगा, ऑल्दो लास्ट वीक में इसने कोशिश ज़रूर करी थी 1700 के लेवल को ब्रीच करने की, इनफैक्ट 1720 तक भी आया था, लेकिन इसको ब्रेकआउट नहीं कर पाया। अगर ये ब्रेकआउट करेगा तो दोस्तों यहाँ से स्टॉक में एक बड़ा मूव दिखाई पड़ने की अंदेशा है। यहाँ तक मुझे लगता है स्टॉक 1900, 1950, 2000 के लेवल्स तक भी जा सकता है, बहुत ही शॉर्ट टर्म है। सो इस स्टॉक को आप स्टडी करिए, दम लगता है तो इन्वेस्ट करिए। नेक्स्ट स्टॉक दोस्तों वो है हीरो मोटोकॉर्प। हीरो मोटोकॉर्प को लास्ट टाइम हम लोगों ने डिस्कस किया था जब ये स्टॉक अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, तब हम लोग बार बार डिस्कस कर रहे थे कि अट्ठाईस सौ के लेवल ब्रीच होंगे तो स्टॉक आपको तीन हज़ार के ऊपर ही मिलेगा, बत्तीस सौ के लेवल दिखाई पड़ सकते हैं। उस समय स्टॉक ट्रेड कर रहा था मात्र अट्ठारह के पी के आसपास। अभी भी स्टॉक महंगा नहीं है, फोर ट्वेंटी थ्री के पी के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर हम लोग स्टॉक के अगर यू नो कॉम्पिटिटर्स को देखें तो कॉम्पिटिटर्स के कौन है? बजाज, हीरो मोटोकॉर्प ने भी रिसेंटली हार्ले डेविडसन का नया मॉडल निकाला है, काफ़ी लोग पसंद कर रहे हैं उसको, काफ़ी अच्छा ऑर्डर भी चल रहा है। अगर बात करें इसके पीयर्स की, सो पीयर्स के कंपैरिजन में अगर आप इसका डेट टू इक्विटी रेशियो देखेंगे तो आपको साफ साफ समझ आएगा कि ये कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है। ओके, इसके अलावा अगर बात करें कंपनी के प्राइस टू अर्निंग रेशियो की, तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो को भी अगर आप देखेंगे तो यू विल अंडरस्टैंड ये स्टॉक अपने अपने पीयर्स के कंपैरिजन में सबसे सस्ते वैल्यूएशन पे आपको मिल रहा है। डिविडेंड के बारे में बात करें तो तीन परसेंट की डिविडेंड यील्ड दे रहा है, मतलब अब इसके पीयर्स के कंपैरिजन में सबसे हैवी डिविडेंड यील्ड ये स्टॉक ऑफर करता है। रिटर्न ऑन इक्विटी के बारे में बात करें, एक रिस्पेक्टेबल रिटर्न ऑन इक्विटी भी है सत्रह परसेंट की। Return on capital employed twenty three percent, जो कि आप बिल्कुल कहेंगे कि एक हायर डबल डिजिट नंबर है। सो ओवरऑल हमको सारी चीज़ें पॉजिटिव ही दिखाई पड़ रही हैं। जो भी डेटा है दोस्तों, ये मेरा डेटा नहीं है, मैंने कुछ फैब्रिकेट नहीं किया है, this data is right in front of you और मैं आपके सामने स्टडी कर रहा हूँ, I am just studying in front of you. और अगर आप देखें फ्री कैश फ्लो तो पॉजिटिव फ्री कैश फ्लो भी ये कंपनी जनरेट करती है। जिनको याद नहीं दोस्तों उनको मैं रिमाइंड कर देना चाहता हूँ कि 2800 के लेवल्स पे हम लोग ने स्टॉक कई बार डिस्कस किया कि 2800 के लेवल्स ब्रेकआउट करते ही स्टॉक में एक सॉलिड अपसाइड दिखाई पड़ेगा और ये चीज़ मैंने रीट्रेड कर दी जब कंपनी ने हार्ले डेविडसन की बाइक को लॉन्च किया था। अभी स्टॉक किस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, 3200 के लेवल को टच करके कॉन्सोलिडेट कर रहा है। जब भी स्टॉक कॉन्सोलिडेट करे उसको आंखों के सामने रखो, क्योंकि 3200 के लेवल्स को ब्रेकआउट करने के बाद स्टॉक रुकेगा नहीं। Stock is likely to go to 3600 levels. Study the stock, अगर आपको लगता है इसमें पोटेंशियल है, consult financial advisor and do invest accordingly. Last but not the least मेरा फेवरेट स्टॉक है दोस्तों अपोलो हॉस्पिटल, क्योंकि मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया में एक ही चीज़ है जो कि आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, वो है आपकी हेल्थ और आपकी लाइफ। और आपकी लाइफ और हेल्थ के लिए एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है अपोलो हॉस्पिटल, जिसमें कि दुनिया नहीं, मतलब इंडिया नहीं, दुनिया से लोग आकर के, बाहर से आकर के, विदेशों से आकर के अपना ट्रीटमेंट कराते हैं। और इसीलिए दोस्तों मैं स्टॉक में हमेशा से जो लोग those people who are aware और हम लोग के साथ पुराने समय से जुड़े हैं, दे आर अवेयर कि we are very positive with respect to Apollo Hospitals because of their good uh, treatment, good uh, you know, good ethics.
As far as their services are concern. Prices को लेकर के मैं कमेंट नहीं कर पाऊंगा। आपको क्या लगता है अपोलो हॉस्पिटल या फिर सबसे अच्छी सर्विसेज कौन से प्राइवेट बैंक की हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल की हैं, आप मुझे कमेंट्स बता सकते हैं। You can let me know your views in the comments. Although services को लेकर के uh, मैं कमेंट कर सकता हूँ, बट प्राइसिंग प्राइसेस को लेकर के मैं कमेंट नहीं कर सकता। फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग इसके फाइनेंशियल रेशियोज़ को देखते हैं तो return on equity is 14%, return on capital employed is also close to 14%, 14% plus. Positive free cash flow generate करने वाली कंपनी है। कंपनी के ऊपर थोड़ा डेट लेवल ज़्यादा था पहले, अभी कंपनी ने अपने डेट लेवल को रिड्यूस कर लिया है। प्रमोटर होल्डिंग 30% है, जिसमें कि 16% प्रमोटर होल्डिंग प्लेज है। जो चीज़ नेगेटिव है दोस्तों वो चीज़ मुझे डेफिनेटली हाईलाइट करना अच्छा लगता है। कंपनी के ऊपर डेट लेवल भी थोड़ा सा ज़्यादा है और कंपनी की प्रमोटर होल्डिंग भी प्लेज है। ये दो नेगेटिव हो गए। तीसरा नेगेटिव कि कंपनी बहुत ही महंगे वैल्यूएशन पे है, अपने पीयर से कंपेयर करेंगे तो सबसे महंगा स्टॉक है। तो नेगेटिव सारा समझा दिया, समझ में आ गया आपको। अब ये दोस्तों स्टॉक जो कि ओवर वैल्यूड है, प्रेजेंटली ट्रेड कर रहा है 5400 के आसपास। दोस्तों मैंने स्टॉक को लास्ट टाइम बाय किया था, that was somewhere close to 4200, और 4200 पर दोस्तों ऐसा नहीं है कि एक झटके में आया, स्टॉक बहुत लंबे समय तक 4200 के आसपास पड़ा रहा। अगर आप देखें तो स्टॉक करीब 6 7 8 महीने 4200 के आसपास पड़ा रहा है। तो मैंने स्टॉक को काफ़ी काफ़ी हद तक एक्यूमुलेट किया था, कोशिश करी थी एक्यूमुलेट करने की, और है। और अगर हम लोग दोस्तों बात करें स्टॉक के इंपॉर्टेंट लेवल की तो 5400 के आसपास स्टॉक का एक कंसोलिडेशन जोन दिखाई पड़ रहा है, जहां से स्टॉक you know 5300 5400 के लेवल को ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा था। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक ने 53, मैंने 43 बोला है क्या, 53, आई अपोलोजाइज अगर मैंने 43 बोला है तो, तो 5300 के लेवल्स को ब्रेकआउट नहीं कर पाया। सो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसने 5300 के लेवल्स को ब्रेकआउट किया है डिसाइसिवली। जहाँ तक मुझे लगता है ये अपसाइड आगे भी कंटिन्यू रह सकती है। स्टॉक को आप स्टडी कर सकते हैं। Stock has very very strong possibility to hit its all time high levels which is close to 6000 levels. Study करें, अगर आपको लगता है दम है तो इन्वेस्ट करें। Do share with your friends, do consult your financial advisor. Weekend, long weekend है, do not waste it. Study करो, सीखो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। With very nominal fee you can get pro information. Thank you so very much, bye bye.